GST एक ऐसा टॉपिक है जिससे आप देखते हैं कि प्रीलिम्स में भी क्वेश्चंस बनते रहते हैं और आपके मेंस में भी क्वेश्चंस इससे पूछते रहते हैं। पर याद रखिए वन डे एग्जाम के लिए तो ये इस तरह से इसके कई तरह के क्वेश्चंस आ जाते हैं इससे, ठीक है। तो आज की इसके बारे में हम लोग बड़े विस्तार से जान लेते हैं। भारत देश की नई अप्रत्यक्ष कर व्यवस्था GST के लागू होने के 3 वर्ष के बाद ही देश के सामने महामारी संकट के चलते स्थिति चिंताजनक होती जा रही है। एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि GST के तहत अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट टैक्स ही ले आए गए हैं, यानी कि अभी भी आपका जो डायरेक्ट टैक्स है यानी कि आयकर होगा वो आप डायरेक्ट ही करते हैं, वो GST के तहत नहीं आता है, ठीक है। GST से मिलने वाला लाभ अर्थव्यवस्था में मंदी के कारण तेजी से कम होना शुरू हो गया है। कोविड-19 लॉकडाउन ने राजस्व गणनाओं को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाया है। GST के अंतर्गत कर संग्रह में भारी कमी आने के कारण राज्य सरकारों को राजस्व हानि हुई है, क्योंकि केंद्र सरकार राज्यों को GST अधिनियम 2017 के अंतर्गत वादे के अनुसार क्षतिपूर्ति करने में असमर्थता दिखाई है। जो एक तरह से वादा किया था केंद्र सरकार ने पहले कि अगर आपको घाटा होता है, आपको राजस्व की हानि होती है तो उसकी क्षतिपूर्ति वो करेंगे, लेकिन अब केंद्र सरकार ने उससे मुंह फेर लिया है और अब एक तरह से आप कहिए कि उसने ना बोल दिया है। एक क्वेश्चन आपका कई बार बन जाता है कि वो GST के तहत कौन कौन से कर लाए गए, अप्रत्यक्ष कर या फिर प्रत्यक्ष कर, तो याद रखिए अप्रत्यक्ष कर। GST यानी कि वस्तु एवं बिक्री कर। GST के रूप में देश को एक ऐसी एकीकृत अप्रत्यक्ष कर व्यवस्था प्राप्त हुई जो न केवल संपूर्ण भारत को एकल बाजार के रूप में प्रस्तुत करती है बल्कि समानता भी प्रदान करती है। क्या समानता भी प्रदान करती है? यानी कि आप कह सकते हैं कि एक तरह का आप सोचिए कि GST जो इनडायरेक्ट टैक्स है ये हर कोई देता है। आप गरीब हैं, आप फिर किसी भी तबके के हों, आप सभी लोग देते हैं। वही आप सोचिए कि आप कोई भी साबुन खरीद रहे हैं मान लीजिए, तो गरीब भी वही टैक्स दे रहा है, वो वही आप देखेंगे सबसे उचले स्तर पर होगा, जिसकी आर्थिक स्थिति बेहतर है वो भी उतना ही कर दे रहा होगा, बराबर कर रहेगा, कोई ज़्यादा आपसे भेदभाव नहीं किया जाता। लेकिन इन डायरेक्ट टैक्स में आप देखते हैं आयकर में आप देखते हैं कि आपकी आय अधिक है तो आप अधिक टैक्स देते हैं और आपकी आय कम है तो आप उस हिसाब से टैक्स देते हैं। GST के अंतर्गत जहां एक और केंद्रीय स्तर पर केंद्रीय उत्पाद शुल्क, अतिरिक्त उत्पाद शुल्क, सेवा कर, काउंटरवेलिंग ड्यूटी जैसे अप्रत्यक्ष करों को शामिल किया गया है, वहीं दूसरी ओर राज्यों में लगाए जाने वाले मूल्यवर्धन कर, मनोरंजन कर, चुंगी तथा प्रवेश कर, विलासिता कर आदि भी इसमें सम्मिलित किए गए हैं। इसमें GST में।
देश में मौजूद कर व्यवस्था दो प्रकार की है। पहला प्रत्यक्ष कर, जिसके तहत आयकर, निगम कर, संपत्ति कर आदि आते हैं। दूसरी की बात करें तो अप्रत्यक्ष कर, जिसमें आप देखते थे सीमा शुल्क, बिक्री कर, सेवा कर, मनोरंजन कर इत्यादि शामिल थे और वर्तमान में लगभग सभी को वस्तु एवं सेवा कर के अंतर्गत शामिल कर लिया गया है। अब यह अब तक का सबसे बड़ा सुधार है, जिसे 1 जुलाई 2017 से लागू किया गया था। इस डेट को भी याद रखिए, 1 जुलाई 2017 से। One nation one nation one market one tax की अवधारणा पर आधारित यह गंतव्य आधारित कर है। GST मुआवजे की अगर बात करें, जिसकी बात अभी की जा रही थी, तो GST लागू होने के बाद अधिकांश करों के रूप में राज्यों के पास बहुत सीमित कर अधिकार है, क्योंकि पेट्रोलियम, शराब और स्टाम्प ड्यूटी पर रोक लगा दी गई थी, जिन्हें GST के अंतर्गत शामिल किया गया था। और अभी आप जानते हैं कि ये GST से बाहर है, पेट्रोलियम, शराब और स्टाम्प ड्यूटी, क्योंकि आप अभी भी देखते हैं कि कई राज्य शराब पर अधिक चार्ज लगाते हैं, यानी कि अधिक टैक्स लगाते हैं। पेट्रोल आप देखते हैं उत्तर प्रदेश में जाइए तो आपको अलग देखने को मिलेगा, मध्य प्रदेश में जाइए अलग रेट आपको देखने को मिलेगा, दिल्ली में जाइए अलग देखने को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि GST से बाहर रखे गए हैं। GST राज्यों के लिए मुआवजा अधिनियम 2017 के अंतर्गत राज्यों को 5 वर्षों यानी कि 2017 से 2022 की अवधि के लिए GST के कार्यान्वयन के कारण हुए राजस्व के नुकसान की भरपाई की गारंटी दी थी। एक तरह से आप कहिए कि केंद्र सरकार ने ये कहा था कि अगर आपको इसके कारण GST के कारण नुकसान होता है राजस्व में तो उसकी भरपाई मैं दूंगा, यानी कि मैं गारंटी लेता हूं कि आपको कोई नुकसान नहीं होने दूंगा। ये था इसमें। मुआवजे की गणना राज्य के वर्तमान GST राजस्व और 2015-16 को आधार वर्ष मानकर 14 वर्ष वार्षिक वृद्धि दर के आकलन के बाद संरक्षित राजस्व के बीच अंतर के आधार पर की जाती है। GST के मुआवजे के पीछे के तर्क की बात करें तो सर्वप्रथम GST से पिछले कर शासन के समान अधिक राजस्व उत्पन्न होने का अनुमान व्यक्त किया गया था। हालांकि नई कर व्यवस्था में उपभोग पर कर लगाया जाता है, न कि विनिर्माण पर। इसका अर्थ है कि उत्पादन के स्थान पर कर नहीं लगाया जाएगा, जिसका अर्थ यह भी है कि विनिर्माण क्षेत्र का कर संग्रहण से वंचित रह जाएंगे। यही कारण है कि कई राज्यों ने GST के विचार का कड़ा विरोध भी किया था। हाल ही में आप देखेंगे कि GST की परिषद की 41वीं बैठक में केंद्रीय वित्त मंत्री ने कहा है कि केंद्र राज्यों को मुआवजा नहीं दे सकेगा। एक तो पहले आप लोगों ने गारंटी ले ली थी, वो उसके बाद आप कह रहे हैं कि अब हम मेरे बस मेरा काम नहीं है, अब मैं आप लोगों को मुआवजा नहीं दे सकता हूँ। केंद्र सरकार इस बात पर विशेष बल दे रही है कि इस वर्ष कोविड-19 महामारी के कारण GST संग्रह में तेजी से कमी आई है। इस वर्ष GST मुआवजे के लिए अनुमानतः लगभग 3 लाख करोड़ रुपए की आवश्यकता है, जबकि उपकर संग्रह लगभग 65,000 करोड़ रुपए का अनुमान है। इस प्रकार 2.35 यानी कि 2.35 लाख करोड़ रुपए की अनुमानित मुआवजे की कमी है। कहने का मतलब है कि इस बार जो मुआवजा देना था वो 3 लाख करोड़ के करीब है और आप देखेंगे कि कितनी उगाही कितनी हुई, 65,000 करोड़, और इसमें घाटा कितना हुआ, एक तरह से 2.35 करोड़ और चाहिए लाख करोड़, जब जाके एक तरह से इनकी भरपाई हो पाएगी। 2.35 लाख करोड़ रुपए और चाहिए मुआवजा की पूर्ति करने के लिए। केंद्र की सिफारिशों की बात करें तो राज्यों को इस स्थिति के उपाय के तौर पर दो विकल्प दिए गए और दोनों में बाजार से उधारी लेने की आवश्यकता है। केंद्र का तर्क है GST के कार्यान्वयन में केवल 97,000 करोड़ रुपए के राजस्व की कमी है, जबकि 1.38 लाख करोड़ रुपए का नुकसान एक्ट ऑफ गॉड, आप समझ रहे हैं, एक्ट ऑफ गॉड जिस पर अभी सबसे ज्यादा विवाद छिड़ा हुआ था कि भगवान, इसके लिए भगवान जिम्मेदार है, द्वारा उत्पन्न असाधारण परिस्थितियों के कारण हुआ है। कई लोग, आपने देखा होगा कि मीडिया में कई लोग बोल रहे थे कि वो एक्ट ऑफ गॉड यानी कि भगवान, कई कह रहे थे कि एक्ट ऑफ गवर्नमेंट यानी कि गवर्नमेंट इसके लिए जिम्मेदार है। ठीक है, तो एक तरह से आप समझिए एक्ट ऑफ गॉड तो मुझे भी नहीं लगा अच्छा शब्द, इसलिए क्योंकि ठीक है कोविड महामारी का आना अलग बात है, ये ठीक है जैसी भी प्रॉब्लम है, लेकिन हमें उन समस्याओं से लड़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि हम भगवान पर उन समस्याओं को डाल दें। आप समझ रहे हैं, यानी कि कहने का मतलब है कि हम लोग UPSC आप दे रहे हैं या कोई भी स्टेट का एग्जाम दे रहे हैं, कोई भी एग्जाम, कोई भी काम कर रहे हैं आप लोग, उसमें आपको अगर सब असफलता मिलती है तो आपको अपने आप पर काम करना चाहिए या कह देना चाहिए कि भगवान का यही मर्जी थी, भगवान की। नहीं, आपको अपने आप में सुधार करना चाहिए, देखना चाहिए कि क्या कमी रह गई, कहाँ कमी रह गई। ठीक है, राज्य या तो 97,000 करोड़ रुपए का उधार ले सकते हैं, इसे अपने ऋण और मूलधन और भविष्य में उपकर संग्रह से ब्याज के भुगतान को जोड़े बिना ऐसे किया जा सकता है, या पूर्ण 2.35 लाख करोड़ रुपए उधार ले सकते हैं, लेकिन इस ऐसी स्थिति में उन्हें ब्याज का भुगतान स्वयं करना पड़ेगा। कहने का मतलब है कि अगर 97,000 करोड़ रुपए उधार लेते हैं तो उसका भुगतान एक तरह से जो भविष्य में उपकर संग्रह किया जाएगा उसी से भुगतान कर दिया जाएगा उसका ब्याज का। अगर आप 2.35 यानी कि 2.35 लाख करोड़ रुपए उधार लेते हैं पूरा, तो ये आपको कहाँ से इसका ब्याज आप लोगों को खुद देना पड़ेगा। ठीक है, वित्त मंत्रालय ने तय दिया है कि केंद्र द्वारा अधिक उधार लेने से ब्याज दरों में वृद्धि होगी और भारत राजकोषीय मापदंडों को पूरा किया जाएगा। अभी आपने देखा होगा कि 20 लाख करोड़ प्रधानमंत्री ने 4-5 बार दोहराया था, आपने सुना होगा लॉकडाउन के टाइम मदद की जाएगी, तो उसमें देखा आप लोगों ने कि ऊपर से बोल दिया गया है, हाँ ठीक है आने वाले दिनों में इसका फायदा होगा, लेकिन हाल में कोई फायदा नहीं देखा गया। कह दिया गया कि आप बैंकों से ऋण ले लीजिए, आप लोगों को ज़्यादा कुछ डॉक्यूमेंट भी नहीं देने पड़ेंगे। तो आप सोचिए एक तरह से इसमें क्या सहायता की है गवर्नमेंट ने, समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि लोन कौन ऐसी विपत्ति में लेना चाहेगा।
समझ रहे हैं आप लोग कि मतलब अभी मदद चाहिए थी, डायरेक्ट रुपया फ्री का पैसा मिल जाता तो आदमी अपना खर्च चला सकता था, क्योंकि आपने देखा है किस तरह से सभी की आय प्रभावित हुई है। तो उसी तरह राज्यों से भी कह दिया गया है। राज्यों की अगर विरोध की बात करें, प्रतिरोध की, राज्य क्या कह रहे हैं, केरल, पंजाब, पश्चिम बंगाल, पुडुचेरी और दिल्ली जैसे 5 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों ने इस प्रस्ताव पर अपनी चिंता व्यक्त की है। उनका कहना है कि राज्यों की वित्तीय स्थिति गंभीर दबाव में है, जिसके परिणाम स्वरूप वेतन भुगतान में देरी और महामारी के कारण लॉकडाउन के बीच पूंजीगत व्यय में भारी कटौती हुई है। याद रखिए, केंद्र में जिसकी सरकार रहती है उनकी राज्य में जिस वही सरकार रहती है वो उसका पक्ष करती है। समझ रहे हैं आप लोग। तो अधिकतर राज्यों में आप देख रहे हैं कि अभी बीजेपी की सरकार है, इसलिए इसका सपोर्ट करेंगी। लेकिन जो अदर स्टेट है जिसमें केंद्र की सरकार है उसकी अपोजिट सरकार है, तो वो इसका विरोध करेंगी, क्योंकि उन्हें अपने एक तरह से नुकसान का देखना चाहिए। उन्हें किसी के फैसले, ऐसा नहीं है कि उन पर बाध्यकारी हो किसी का फैसला। चूंकि देश के सभी राज्य इस वायरस से जूझ रहे हैं, इसलिए उन्हें स्वास्थ्य देखभाल सेवाओं पर खर्च करने के लिए भी वित्त की आवश्यकता है। इन परिस्थितियों के आलोक में कई राज्यों ने दोनों विकल्पों को खारिज कर दिया है, केंद्र से पुनर्विचार करने का आग्रह किया है। वास्तव में केंद्र ने सितंबर 2019 में गोवा में आयोजित GST परिषद की 37वीं बैठक में मुआवजे के भुगतान पर दर्ज की गई समस्याओं को स्वीकार किया था। क्या किया था? स्वीकार किया था। आगे की लास्ट में कह सकते हैं, आगे की राय, महामारी के इस दौर में सही समय सही यही है कि राज्य वास्तविकता को स्वीकार करें और मुआवजे के निम्न स्तर पर सहमति व्यक्त करें, क्योंकि भारतीय अर्थव्यवस्था की विकास पर बहुत धीमी गति से बढ़ रही है। राज्य महामारी की इस स्थिति में को अनदेखा नहीं कर सकते हैं। केंद्र सरकार को वित्तीय बाजारों और सीधे आरबीआई से अधिक उधार लेकर GST गतिरोध को समाप्त करने पर ध्यान देना चाहिए। केंद्र को यह समझना चाहिए कि यह उनका वैधानिक दायित्व है और वो इससे इनकार नहीं कर सकते। एक तरह से दोनों को समझौता कर लेना चाहिए, कहने का मतलब है। आप भी तो देखते हैं आपकी और किसी आपके रिश्ते में खटास आ जाती है तो आपसे कह दिया जाता है थोड़ा आप झुक जाइए, थोड़ा आप झुक जाइए, काम चल जाएगा। राज्यों को केंद्र द्वारा सुझाए गए विकल्पों पर समय रहते ध्यान देने की जरूरत है ताकि अधिक अधिक यथार्थवादी मुआवजे के लिए समझौता करके जल्दी कोई समाधान निकाला जा सके। लास्ट में कहते हैं, निष्कर्ष में इस विषय में इस बात पर विशेष रूप से ध्यान देने की जरूरत है कि महज GST के रूप में देश का भव्य संघीय ढांचा इस सीमा पर कमजोर नहीं पड़ना चाहिए और राष्ट्रीय कर का विचार ही खतरे में आ जाए। केंद्र और राज्यों के बीच उत्पन्न हुए इस गतिरोध के कारण GST सुधारों के अनुपालन में कमी नहीं आनी चाहिए। और इस समय केंद्र और राज्य दोनों को आपसी हित में सहयोग और समन्वय बनाए रखते हुए कार्य करना चाहिए, क्योंकि अभी आप देख रहे हैं कि बुरी तरह से हमारी अर्थव्यवस्था चरमरा चुकी है। तो इसको सभी राज्यों को एक होकर कोरोना से बेहतर तरीके से निपटना चाहिए और हमें अपनी अर्थव्यवस्था और देश पर ध्यान देना चाहिए, सबको मिलकर काम करना चाहिए। ठीक है,